दोस्तों, सर्दी का सीजन आ गया है। इस सीजन में शरीर को गर्म रखना बहुत ही जरूरी होता है, इसलिए इन दिनों में चिक्की, गोंद के लड्डू, मूंगफली के लड्डू बिकते हुए नजर आते हैं। लेकिन क्या आपने सोचा है आखिर गुड़ और मूंगफली से बने लड्डू खाने से क्या होता है? दरअसल सर्दियों में मूंगफली और गुड़ से तैयार चीजों का सेवन करने से हमारी बॉडी गर्म रहती है। इसके अलावा यह कई बीमारियों को दूर कर सकता है। आज हम गुड़ और मूंगफली का सेवन करने से होने वाले फायदों के बारे में जानने वाले हैं, तो चलिए जानते हैं इसके लाभों के बारे में।
नमस्कार, NishaMadhurima Recipes में आप सभी का स्वागत है। यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार आए हैं, तो कृपया हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और हमारे आने वाले नए वीडियोस की जानकारी तुरंत पाने के लिए बेल के बटन को भी दबा दीजिए।
गुड़ और मूंगफली का एक साथ सेवन करने से आपके शरीर में गर्माहट बनी रहती है, साथ ही आपको सर्दी जुकाम की परेशानी से भी यह राहत दिलाती है। दरअसल इसका सेवन करने से आपकी इम्यूनिटी बूस्ट होती है, जो संक्रमण और बैक्टी-, जो संक्रमण और बैक्टीरियल समस्याओं को दूर रखने में मददगार साबित होती है। गुड़ और मूंगफली का एक साथ सेवन करने से प्रजनन क्षमता में सुधार होता है। दरअसल मूंगफली में सेलेनियम भरपूर रूप में मौजूद होता है, वहीं गुड़ मैग्नीशियम और आयरन का काफी अच्छा स्रोत होता है। मूंगफली और गुड़ में कैल्शियम भरपूर मात्रा में मौजूद होता है, जो आपकी हड्डियों को मजबूत बनाने में मदद करता है। इसके अलावा यह पोटेशियम, फाइबर और जिंक का समृद्ध स्रोत है, जो इम्यूनिटी को भी बढ़ाता है। ब्लड को डिटॉक्सिफाई करने के लिए गुड़ और मूंगफली का सेवन काफी अच्छा माना जाता है। इसके सेवन से हीमोग्लोबिन के स्तर में सुधार लाया जा सकता है। इसी के साथ यह एनीमिया से बचाने में भी प्रभावी होता है। इन दोनों का एक साथ सेवन करने से आपके शरीर को कई तरह के एंटीऑक्सीडेंट्स प्राप्त होते हैं, जो खून को शुद्ध करने में मदद करते हैं। मूंगफली और गुड़ की चिक्की का सेवन करने से ये आपको लंबे समय तक ऊर्जावान बनाए रखता है। व्यायाम शुरू करने से ठीक पहले आपको ऊर्जा प्रदान करने के लिए आप इसे प्री वर्कआउट स्नैक्स के रूप में भी उपयोग कर सकते हैं। यदि किसी के शरीर में हीमोग्लोबिन की कमी हो जाए तो बहुत सारी बीमारियों का सामना करना पड़ता है। आइए जानते हैं वो कौन सी बीमारियां होती हैं। एनीमिया, ब्लड प्रेशर, डिप्रेशन, दिल से जुड़ी बीमारियां, किडनी और लीवर संबंधी बीमारियां। हीमोग्लोबिन क्या होता है? हीमोग्लोबिन रेड ब्लड सेल्स को बनाने वाला एक प्रोटीन होता है जो शरीर के सभी अंगों तक ऑक्सीजन सप्लाई करता है। यह ऑक्सीजन कम या ज़्यादा होने पर उसे बैलेंस करता है, साथ ही कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालकर फेफड़ों में ले जाता है। हीमोग्लोबिन या खून की कमी एक आम समस्या होती है जो किसी भी उम्र के लोगों को प्रभावित कर सकती है। ऐसे में कुछ सरल घरेलू उपाय खून की कमी को दूर करने में मददगार साबित हो सकते हैं। वैसे तो गुड़ और मूंगफली सभी के लिए बेहद गुणकारी होती है, लेकिन कुछ लोगों को इसका सेवन नहीं करना चाहिए। इसी के साथ गर्भवती महिलाओं के लिए moongphali की chikki खाना ठीक होता है या नहीं, ये सारी बातें मैं वीडियो के अंत में आपको बताऊंगी। आप इस वीडियो पर अंत तक जरूर बने रहिए। आज मैं आपके लिए बहुत ही स्वादिष्ट एक रेसिपी लेकर आई हूँ। अगर आप रोजाना इसका सेवन करते हैं तो आपकी खून की कमी बहुत ही जल्दी दूर हो सकती है। तो चलिए जानते हैं कौन सी है वो रेसिपी।
इसे बनाने के लिए मैंने यहाँ एक कढ़ाई में एक कप और ये एक चौथाई कप मूंगफली के दाने डाल दिए हैं। इसे अभी हम मीडियम फ्लेम पर भून लेंगे। हमें इसे बहुत ही धीरे धीरे भूनना है ताकि ये बहुत ही क्रिस्पी बने और जले नहीं। आइए अब जानते हैं मूंगफली में कितना प्रोटीन पाया जाता है। 100 ग्राम मूंगफली में 25 ग्राम प्रोटीन मौजूद होता है, जो कि प्रोटीन का बहुत अच्छा स्रोत माना गया है। सर्दियों के दिनों में हमारी पाचन शक्ति काफ़ी धीमी हो जाती है, इसीलिए इसे मजबूत बनाने के लिए गुड़ और मूंगफली का सेवन करना चाहिए। इससे कब्ज, अपच और एसिडिटी की समस्याओं को भी दूर किया जा सकता है। तीन से चार मिनट भूनने के बाद आप देख सकते हैं मूंगफली बहुत ही अच्छे से सिक चुकी है। अभी हम गैस बंद कर देंगे और इसे इस तरह से एक किचन टॉवल पर निकाल लेंगे और ठंडा होने के लिए रख देंगे। इसी कढ़ाई में अभी हम दो चम्मच पानी डालेंगे और जितनी हमने मूंगफली ली है उतना ही गुड़ डालेंगे। कप से नाप कर अभी हम यहाँ सवा कप गुड़ डालेंगे। अभी हम इसे लगातार चलाते हुए अच्छे से पिघला लेंगे। देखिए एक से दो मिनट में ही गुड़ अच्छे से पिघलना शुरू हो गए हैं, लेकिन अभी ये चाशनी बनी नहीं है, इसे हमें और पकाना है। देखिए मूंगफली अभी ठंडी हो चुकी है, इसके छिलके बहुत ही आसानी से निकल रहे हैं। हम किचन टॉवेल को अच्छे से रब करेंगे और इसके सारे छिलके निकाल लेंगे। मैंने फटाफट मूंगफली के सारे छिलके निकाल कर देखिए इसे इस तरह से क्लीन कर लिया है। मूंगफली के छिलके हमने निकाल लिए हैं। अभी एक कटोरी की मदद से इसे क्रश कर देंगे। अभी ये moongphali chikki बनाने के लिए तैयार है। मैंने यहाँ ये चॉपिंग बोर्ड लिया है, इसके ऊपर थोड़ा सा तेल लगा देंगे। अगर आप चाहे तो किसी सांचे में जिस पर ये मूंगफली बनाने वाले हैं उन सभी को तेल लगा दे, चाहे तो इस तरह से ढक्कन ले ले या फिर कटोरी ले ले, जिसमें भी आप इस चिक्की को सेट करने वाले हो सभी को ग्रीस करके रख दे। देखिए चाशनी को पकते हुए अभी तीन से चार मिनट पूरे हो गए हैं। अभी हम इस चाशनी को चेक करेंगे। अभी हम इसमें एक चम्मच घी डालेंगे, इसे अच्छे से मिला देंगे। चलिए अभी चेक करते हैं चाशनी अच्छे से सेट हुई है या नहीं। इसके लिए हम एक कटोरी में पानी लेंगे, चाशनी की कुछ बूंदें इसमें गिराएंगे और चेक करेंगे कि ये अच्छे से सेट हुई है या नहीं। देखिए अभी ये गुड़ सॉफ्ट लग रहा है, इसका मतलब है चाशनी अच्छे से नहीं हुई है। अभी हम इसे फिर से दो मिनट पका लेंगे। इसे हमें लगातार चलाते रहना है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही है तो इसे लाइक कर दीजिए और चैनल को कर दीजिए सब्सक्राइब। अभी हमें इसे पकाते हुए पाँच से छः मिनट पूरे हो चुके हैं। अभी हम इसे चेक करेंगे फिर से कि ये गुड़ अच्छे से सेट हो रहा है या नहीं। देखिए अभी ये गुड़ अच्छे से सेट हो चुका है और ये टूट रहा है तोड़ने से, इसका मतलब है कि ये चाशनी अभी हमारी सेट हो चुकी है। गैस की फ्लेम को लो रखेंगे और इसमें ये मूंगफली डाल देंगे, इसे फटाफट मिक्स करेंगे। इसे मैंने अच्छे से मिला दिया है। अभी हम क्या करेंगे, जो चॉपिंग बोर्ड पर मैंने ऑयल लगाया था उसके ऊपर मैंने एक चूड़ी रख दी है। इसमें थोड़ा सा चिक्की का मिश्रण डालेंगे और एक छोटी सी गिलास से इसे अच्छे से स्प्रेड कर देंगे। इस गिलास में भी मैंने थोड़ा सा तेल पहले से ही लगा दिया था। देखिए इस तरह से मैंने इसे सेट कर दिया है। अभी हम ये चूड़ी साइड में निकाल कर रख देंगे।
और इसे अच्छे से एक बार दबाकर इस तरह से सेट करेंगे। इसी तरह से आप चाहे तो चूड़ी से छोटी-छोटी चिक्कियाँ बना सकते हैं। जो भी शेप आपको पसंद हो उस शेप में आप इसे बना सकते हैं, या फिर आप इसे चॉपिंग बोर्ड पर डालकर बेलन की मदद से बेलकर स्क्वायर शेप में भी काट सकते हैं, जिस तरह से हम मिठाई वगैरह काटते हैं। जैसे भी आपको पसंद हो उस तरह से आप इस चिक्की को सेट कर सकते हैं। चलिए अभी मैं फटाफट सारी चिक्की को इसी तरह से सेट कर लेती हूँ। लीजिए, मैंने सारी चिक्की को अच्छे से सेट कर लिया है। बहुत ही प्यारी और बहुत ही स्वादिष्ट मूंगफली गुड़ की चिक्की बनकर तैयार है। एकदम मार्केट की तरह ये चिक्की लग रही है। आप भी इस चिक्की को ज़रूर बनाइए, ये बहुत ही स्वादिष्ट होती है और पूरी सर्दियों में आप इस घर पर बनी हुई चिक्की को ही खाइए। हमारी बहुत ही स्वादिष्ट चिक्की बनके तैयार है और मेरा बेटा ये चिक्की खाने के लिए इधर तैयार बैठा है और गाना भी गा रहे हैं।
Chikki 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 I want chikki.
चलिए अभी मैं आपको इस चिक्की को तोड़कर दिखाती हूँ। बहुत ही क्रिस्पी ये चिक्की बनी है।
देखिए।
आप इसे पूरे एक से दो महीनों तक स्टोर करके रख सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। आप भी इस moongphali की chikki को ज़रूर बनाइए, खाइए और एंजॉय कीजिए। और आपको ये चिक्की कैसे लगी है मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताइए। आइए अब जानते हैं कि गुड़ और मूंगफली का सेवन किसे नहीं करना चाहिए। वैसे तो गुड़ और मूंगफली सभी के लिए बेहद लाभकारी होती है, लेकिन अगर आपको गुड़ या मूंगफली इसमें से किसी की भी एलर्जी है तो आप इसका सेवन ना करें। इसी के साथ अगर आपको डायबिटीज़ यानी कि मधुमेह की समस्या है तो भी आप मूंगफली और gud ki chikki का सेवन ना करें। गुड़ और मूंगफली की तासीर काफ़ी गर्म होती है, इसीलिए गर्भवती महिलाएं बिना डॉक्टर की सलाह के इसका सेवन ना करें। बाकी सभी इसका सेवन कर सकते हैं। अगर आपको आज की हमारी ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ हमारे वीडियो को लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। इस वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। तब तक अपना ध्यान रखिए, सुरक्षित रहिए। नमस्ते।